मदुवरी मदेपूर प्रखन के करहरा पंचायत के रुपोली गाउं में सनिवार देर रात को अचानक आग लग जाने के अफ़रा तफ़री मच गई इस अग लगी कान में 20 परिवारों का आशियाना जलने के बाद बेघर हो गया ऐसे में पिरित परिवार ने प्रखन से राहत की गुहार लगाई है आग कैसे लगी इस बात की जानकारी किसी को नहीं है आग रात के करीब 12 बज़ कर 45 मिनट में लगने की जानकारी अस्थानिया लोगों ने दी अस्थानियन लोगों ने आग लगने की सुचना अगनी सामक विभाग को दिया लेकिन अगनी सामक की बाहन लगवग एक घंटे की विलम से घटना अस्थाल पर पहुंच तब तक बहुत ज़ादा देर हो चुकी थी दमकल कर्मी तथा आस्तानियां लोगों के सहयोग से जब तक आग पर काबू पाया जाता तब तक 20 परिवार की घर जलकर उसमें रखा सारा शमान राक हो गया वहीं परिद परिवार ने बताया कि घर में थोड़े बहुत जेवरात और कपड़े खाने की समान के साथ 4 बकड़ी तथा एक महीस का बच्चा का दर्धनाक मौत हो गया जिससे अपरिद परिवार के सामने खाने पिने की बड़ी मुशिवत खड़ी हो गई इस बात की जानकारी मिलते ही मधेपूर प्रखंड के अंचला दिकारी पंकज कुमार सिंग घटना अस्थल पर पहुँच गए तथा घटना की जानकारी की जाँच के बाद उन्होंने बताया कि पिरिद परिवार को सरकार के तरफ से हर संभव राहत मुहिया कराई जाएगा तो इसके बात जो है जो है जो बहुत आदनी सब उप्चार के लिए भी हमारे यहां पहुचा क्योंकि हम ग्रामिंची कित्सक भी है किसी प्रकार के जानवाल का भी नुखत्रा हुआ है बकरी उप्रीश और मरा है और जितना भी संपति है इस हर्जन का सब बरवाद हो चुछा है इस वागत आप लोगोंने प्रसाशनी का सब्सक्राइब को अभी तक नहीं आए बात रहा गई ग्रामीन को जितना इधर अगल बहल का गहों का आदमी सब है आकर के सहयोग क्या है और हम लोग भी सहयोग में लगे हुए लोग बोल देंते कि फायर ब्रिगेट का गारी पहुं कि ठीड़ा की और गहने क למaster अभी तक नहीं आए अभी तक नहीं है है इस मुक्या आप अपने अस्तर से कुछ काम की हैं अभी में चल रहा है मेरा काम चल रहा है आदमी लोग काखनाऊ का वेवस्था हो रहा라고 है क्या नाम है आपका रदिनाख्षा का घर है कुरस को